I got a funny feeling.
Hello दोस्तों, मैं Badal एक बार फिर आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल FiLmY तो कैसे हैं आप सब?
मैंने हाँ ReAcTiOn में।
उम्मीद आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों एक सुपर्ब सी वीडियो का reaction लेके आया हूँ आज आपके लिए, और ख़ास बात ये है कि उस वीडियो के लिए कमेंट एक ही है, लेकिन मैं खुद उस वीडियो का इतना reaction करना चाहता था ना, तो मैंने अपने खुद के ही रूल्स ब्रेक कर दिए। एक ही कमेंट के साथ हम reaction लेके आ गए हैं। वीडियो है Biography of Putin.
नहीं, जब आपका खुद का मन करता है तब तो एक कमेंट पर खुद के मन के ऊपर तो मैं भी बहुत बोलती हूँ, वो भी कहीं ना कहीं किसी के बारे में होता होगा तब।
यार ये पुतिन के ऊपर है वीडियो Neha, तो पुतिन यार Neha, Putin
सो what Putin
आपको पता ही नहीं ना, वीडियो देखोगे तब पता चलेगा who is Putin.
ना भाई,
Neha को कोई आइडिया ही नहीं है who is Putin. And मैं मैं तो वही फैन हूँ सच में।
पता है मेरे को रशिया का वो है प्रेसिडेंट।
हाँ
क्या समझते हो मेरे को?
आज कुछ अलग ही खा के आई है नेहा शायद।
नहीं मेरे को पता है दोस्तों। अच्छा इतनी मोटी बुद्धि थोड़ी हूँ मैं।
माइंड बूस्टर, माइंड बूस्टर सप्लीमेंट्स ले रही है नेहा आजकल। तो मेरे प्यारे भाइयों, यह हमें वीडियो सजेस्ट किया साकिल अहमद ने, how Putin become president, and ये khan Sir बता रहे हैं इस बारे में, बायोग्राफी के बारे में, history of Putin and how Putin become so powerful. पूरी मतलब बायोग्राफी चलेगी इनकी। तो ये देखना चाहूँगा मैं, बहुत एंजॉय करूँगा। मेरे को पता है इस वीडियो के बारे में, क्योंकि जिसको आप मतलब, मतलब समझते हो ना, मानते हो कुछ, उसकी वीडियो देख के अच्छा लगेगा। मेरे को पर्सनैलिटी है, रोल मॉडल तो कैसे होंगे यार, ये कहाँ प्रेसिडेंट है।
रोल मॉडल है क्या वो आपके? रोल मॉडल है आपके वो? कुछ नहीं पता होता जी वो तो।
लेकिन ये है कि भाई हाँ, ये मेरे को बड़ी पर्सनैलिटी बड़ी जानदार लगती है इनकी, और इनके जो स्टेप्स होते हैं वो दुनिया को हिला देने वाले होते हैं, और ये झुकते नहीं है जल्दी से, मेन बात ये है।
दोस्तों ये भी ऐसे से ही हैं। हाँ ये भी नहीं झुकते।
तो चलिए वीडियो देखेंगे, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले चैनल को कर लो सब्सक्राइब, और आप हमें वीडियो सजेस्ट कर सकते हो, बस कमेंट करता हूँ, उस पर भी reaction लेके आ जाएंगे। चलिए वीडियो देखते हैं, एंजॉय करते हैं, जिसके बारे में बात करेंगे।
बात करेंगे। <laughs> क्या बोले?
जय हिंद। देखिए उन्नीस सौ बावन में जन्मे व्लादिमीर पुतिन की पूरी जीवन को समझते हैं कि वो कैसे इतने शक्तिशाली हो गए और किस तरह से जिस व्यक्ति को कोई नहीं जानता था वो रूस के जैसे विशाल देश पर इतने लंबे समय तक राष्ट्रपति रह गया।
जय हिंद।
देखिए व्लादिमीर पुतिन का जन्म उन्नीस सौ बावन में एक बहुत ही नॉर्मल फैमिली में हुआ था। इनके पिता सोवियत संघ में एक नेवी में अपनी सेवा देते थे। उस समय नियम था कि हर परिवार के लोगों को सेना में सर्व करना है, जैसे आज इजराइल में है वहां पर। तो ये नेवी में सर्व करते थे और इनकी माँ एक छोटी सी फैक्ट्री में वर्कर थी।
हम्म, हम्म,
इनका जीवन बहुत ही साधारण परिवार में बीता। ये पढ़ने में उस समय एक साधारण विद्यार्थी थे। उससे आगे अगर इनकी इतिहास जर्नी को देखते हैं तो उन्नीस सौ पचहत्तर में ये रूस की खुफिया एजेंसी केजीबी को ज्वाइन करते हैं और उन्नीस सौ पचहत्तर में एक सीक्रेट ऑफिसर बनते हैं। इन्हें कई अलग-अलग देशों में भेजा गया देश की सेवा करने के लिए, जहां पे इन्होंने बखूबी अपना रोल निभाया।
अच्छा।
इनकी जीवन में सबसे बड़ा बदलाव कब आया? जब नाइनटीन एटी नाइन में जर्मनी रूस के खिलाफ होने लगा। जर्मनी में पहले रूस का प्रभाव था, ये जर्मनी और रूस में आधे ही जर्मनी, जर्मनी के बीच में एक दीवार चलाई गई थी जिसका नाम था बर्लिन की दीवार।
हम्म,
इस साइड का हिस्सा रूस से प्रभावित था और इस साइड का हिस्सा अमेरिका से प्रभावित था। लेकिन जर्मनी में ये जो बर्लिन की दीवार थी ये तोड़ दी गई और पूरा का पूरा जर्मनी जो था वो अब अमेरिका के प्रभाव में जाने लगा था। इस घटना को वहां पे खड़े, वहीं पे ये अंडर कवर एजेंट थे व्लादिमीर पुतिन उस समय केजीबी के तहत वो देखते रह गए और देखते देखते ये बर्लिन की दीवार तोड़ दी गई और जिस जर्मनी के आधे हिस्से पर रूस का प्रभाव था, यानी उस समय के यूएसएसआर अर्थात सोवियत संघ का प्रभाव था, वो अब प्रभाव खत्म हो गया और धीरे धीरे आगे और घटनाएं खराब होती गई। रूस की जो उस समय का नेतृत्व था, रूस को संभाल नहीं पाया और एक के बाद रूस में क्रांति बढ़ने लगी और रूस जो था उस समय सोवियत संघ हुआ करता था, पूरा नाम USSR, Union of Soviet Socialist Republic.
हम्म।
इसमें पंद्रह देश होते थे या पंद्रह देश 1991 यानी उन्नीस सौ इक्यानवे में बिखर गए। इसमें से कौन कौन से देश बिखर? Estonia, Latvia, Lithuania, Ukraine, Moldova, Belarus, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan. नक्शा की क्लास में आप सब लोग को याद करा दिए थे। तो बच्चों का चीज है ये सब, दुनिया के किन देश कहाँ पे, तो ये तो आप सब लोग को पता ही है। तो टोटल यूएसएसआर पंद्रह भागों में टूट गया, जिसमें सबसे बड़ा भाग जो निकला था वो था रूस, जबकि इसके जितने जो छोटे छोटे देश थे ऐसे पंद्रह देश टूट गए, जिसमें यूक्रेन भी रूस से ही टूटा था उन्नीस सौ इक्यानवे के दशक के समय।
रशिया। हम्म हम्म।
उस समय जो रूस के राष्ट्रपति थे मिखाइल गोर्बाचोव, मिखाइल गोर्बाचोव सबसे लोल राष्ट्रपति रहा था पूरे रूस का। इसने 1989 में अफगानिस्तान में सेना भेजा तालिबान को कंट्रोल करने के लिए, वहीं तालिबान उदय हुआ और फिर वहां से भागना पड़ा, ये उसको भी नहीं कंट्रोल कर पाए।
<laughs>
बर्लिन की दीवार तोड़ दी गई, ये उनको भी नहीं कंट्रोल कर पाए और फाइनली उन्नीस सौ इक्यानवे का यूएसएसआर का बिखराव हो गया। ये सब भी मिखाइल गोर्बाचोव के समय हुआ। इन्हें अपने पद से त्याग देना पड़ा और उसके जगह पे आए थे बोरिस येल्सन। बोरिस येल्सन से लोगों को उम्मीदें थी, लेकिन बोरिस येल्सन जो थे महापियक्कड़ आदमी था, ये जहां तहां पीने लगता था, बड़का बड़का बाल्टी में दारू पीता था और नाचने लगता था।
अरे रे।
स्टेज पे गया देखिए ना, नचनिया के साथ ही नाच रहा है, बताइए राष्ट्रपति नाचेगा, जिस वजह से इसका विरोध होने लगा।
हाँ।
बोरिस येल्सन जो थे ये सोचे थे कि रूस जो एकदम सरकारी तंत्र में फंस चुका था, क्योंकि वहां उस समय ये परंपरा थी जो कुछ होगा सरकारी होगा। और आप भारत में देखिए सरकारी चीज में जहां गए, जैसे सरकारी हॉस्पिटल में गए तो आपको फील हो जाएगा कि ये सरकारी हॉस्पिटल, फैक्ट्री में जाएंगे सरकारी फैक्ट्री तो आपको फील हो जाएगा। तो इन्होंने इनको लगा कि अमेरिका की तरह आगे बढ़ना है तो प्राइवेट को आगे बढ़ना पड़ेगा, तो धीरे धीरे ना करना चाहिए। इन्होंने क्या किया, सरकारी मशीनरी को धीरे धीरे बंद करना चालू किया, प्राइवेट को आगे बढ़ना चालू किया। इस वजह से जो पहले से अर्थव्यवस्था थी जो चल रही थी वो भी नहीं चल पाई।
हम्म।
और दूसरा क्या हो गया कि लोगों के अंदर रोजगार जाने लगा, जिस वजह से इनका भी विरोध होने लगा बोरिस येल्सन का। हालांकि बोरिस येल्सन जो उम्मीद लाए थे वो 20 साल आगे उसका असर दिखता, लेकिन इनको उतना आइडिया नहीं था, पियक्कड़ आदमी था, जहां तहां नाचने लगता था यहाँ पर, जिस वजह से लोग इन्हें पसंद नहीं करते थे। और यही एंट्री होती है व्लादिमीर पुतिन की। ये साल हो जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे जब यूएसएसआर टूटा और इस समय तक व्लादिमीर पुतिन लेफ्टिनेंट कर्नल बन चुके थे। इस समय इनकी जो मुलाकात होती है वो रूस का सबसे बड़ा जो शहर है सेंट पीटर्सबर्ग, सेंट पीटर्सबर्ग के मेयर थे एंटोली सोबचक। एंटोली सोबचक से मुलाकात होती है व्लादिमीर पुतिन की। और ये क्या करते हैं, सोबचक व्लादिमीर पुतिन को सेंट पीटर्सबर्ग का डिप्टी मेयर बना देते हैं।
बहुत डिटेल में बता रहे थे यार।
और यहीं से कहानी शुरू होती है व्लादिमीर पुतिन की। जैसे ये डिप्टी मेयर बनता है, इसने वहां के जितने करप्शन थे उस सबको खत्म करने लगता है, व्यवस्थाओं में सुधार लाने लगता है। यह परिवर्तन सड़कों पर दिखने लगती है। और सेंट पीटर्सबर्ग जो कि पूरी तरह से रूस का सबसे बड़ा शहर था, वहां से एक नाम उभर के आता है कि एक नाम व्लादिमीर पुतिन, जिसने सबको सुधार दिया, जिससे कि लोग वहां के प्रभावित होते हैं। लेकिन एक शहर पे कितना काम कर दीजिए, अगर नेशनल लेवल तक उतना नहीं पहुंच पाता, उन भी उन्नीस सौ इक्यानवे के समय जब मीडिया उतना ज़्यादा नहीं था।
नहीं पहुंचा नहीं था।
लेकिन इसकी नज़र जब व्लादिमीर पुतिन की इन कामों की देखते हुए एक बहुत ही उस समय के पावरफुल एडवाइज़र हुआ करते थे, राष्ट्रपति के सलाहकार होते थे उस समय, उनका नाम था वेलेंटीना यामासोव। ये वेलेंटीना यामासोव जो थे, इनकी एक विशेषता थी कि ये उस समय के जो राष्ट्रपति थे बोरिस येल्त्सिन, उनके ये दामाद थे। तो जिस वजह से आप समझ सकते हैं कि राष्ट्रपति का ही दामाद है तो कितना पहुंच होगा।
अच्छा।
तो ये जो थे वेलेंटीना यामासोव, तो वेलेंटीना यामासोव जो थे, इन्होंने पुतिन को बुलाया और उनको ने क्या किया कि एडवाइजर रख दिया किसका, बोरिस येल्त्सिन का।
प्रेसिडेंट का।
हाँ।
इस तरह से पुतिन और बोरिस येल्त्सिन की दोस्ती हो गई। ये एक सलाहकार के तौर पर इनके पास आया और बोरिस येल्त्सिन इन पे बहुत भरोसा करते थे और राष्ट्रपति बोरिस येल्त्सिन पुतिन को हमेशा साथ रखते थे। और धीरे धीरे ये नेशनल लेवल तक ये चेहरा उभरते गया कि करप्शन को ख़त्म करना, कभी बोल्ड स्टेप्स लेना। इस वजह से पुतिन का कद धीरे धीरे बढ़ता गया। बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां बोरिस येल्त्सिन पुतिन को देने लगे। जनता में पुतिन लोकप्रिय होने लगा और इसी दौरान बोरिस येल्त्सिन अपने शराबीपन की वजह से, जहां तहां नाच देने की वजह से अपनी गरिमा को खोते जा रहे थे, जिसे भरपाई करने के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे में, उन्नीस सौ इधर भारत में करगिल की लड़ाई चल रही थी और उस समय उन्नीस सौ निन्यानवे में रूस का प्रधानमंत्री बनाया गया व्लादिमीर पुतिन को।
हम्म
वहां पे प्रधानमंत्री को ज्यादा पावर नहीं है, वहां सारा पावर राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति थे बोरिस येल्त्सिन।
हम्म राष्ट्रपति हुआ है। बिल्कुल।
तो यहां से एक नेशनल लेवल तक पहचान बन गई पुतिन की। लेकिन पुतिन बहुत ही महत्वाकांक्षी था, वह सोचता था कि हम आगे प्रधानमंत्री से राष्ट्रपति कैसे बनेंगे, क्योंकि वहां सारा पावर राष्ट्रपति के पास था। इसने दिमाग लगाया। रूस का जो ये वाला एरिया है, नीचे का एरिया, रूस इतनी तो पूरा बड़ा है, मॉस्को से नीचे का ये एरिया है, इसका नाम है चेचन्या। ये चेचन्या जो था ये रूस से टूटना चाहता था, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में पंद्रह देश टूटे थे, तो चेचन्या कहता था हम भी टूटना चाहते हैं। तो रूस ने ये व्लादिमीर पुतिन, चूंकि ये खुफिया एजेंट था, इसने दिमाग लगाया।
हम्म
उसने कहा कि एक काम करते हैं, इन्हीं को फंसा देते हैं। इसने मास्को में बम ब्लास्ट कराना चालू किया। ध्यान से समझिएगा, यह बम ब्लास्ट खुद पुतिन करा रहा था, जो खुद उस देश का प्रधानमंत्री है, और इल्जाम लगा दिया किस पर, चेचन्या पे, कि चेचन्या के लोगों ने ब्लास्ट कराया है। और ये अगस्त से सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे तक धड़ाधड़ रूस में जहां तहां बम फूट रहे थे।
हम्म
इधर भारत में उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल हो रहा था, अटल बिहारी वाजपेयी थे। और देखते देखते एक महीना अगस्त सितम अगस्त से सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में रूस के शहर मॉस्को, राजधानी मॉस्को में धड़ाधड़ सीरियल ब्लास्ट होने लगे। इस ब्लास्ट में कहीं दस आदमी मारा जाता है, कहीं दो आदमी मारा जाता है। ऐसे करते करते मॉस्को में मरने वालों की संख्या तीन सौ हो गई, जिस वजह से भयंकर बवाल हो गया। रूस के लोग अब चेचन्या को देखना नहीं चाहते थे, वो चाहते थे चेचन्या राज से एकदम तबाही किया जाए। अब सोचिए, याद कीजिए दो हज़ार उन्नीस, जब भारत में पुलवामा में अटैक हुआ था, हमारे सिपाही शहीद हुए थे, तो किस तरह से बवाल हुआ था कि घुस के मारेंगे आतंकवादियों को।
हाँ।
यही चाहता था वहां पर पुतिन भी। पुतिन इसी चीज को चाहता था कि एक बार जनता का समर्थन हो जाए कि मारो चेचन्या को, और यही हो भी गया। तीन सौ लोग जब मरे एक महीने के अंदर लगातार बम ब्लास्ट में, तो रूस की जनता कही कि मारो ससुरा को। और इस बीच प्रधानमंत्री थे पुतिन, पावर तो रहता ही है पुतिन को। अब बोरिस येल्त्सिन जो पियक्कड़ था, शराब पी के पूरा पावर पुतिन को दे दिया, कहा कि चेचन्या को संभालो।
<laughs>
इसने क्या किया, पुतिन ने हर सिपाही के चेहरे पर या हेलमेट पर कैमरा लगा दिया और लाइव टेलीकास्ट दिखा दिया कि कैसे मारा जाता है। और मारा जानबूझ के चेचन्या में।
ओ ये तो मेरे को नहीं पता था यार,
देखिए, जो भी मास्को में बम फोड़ा गया था पुतिन फोड़ा था, ये बात एकदम क्लियर है कि पुतिन फोड़ा था। और उसी ने घुस घुस के मारा चेचन्या में। वहां के लोगों को तो रियलिटी पता नहीं थी और पूरा लाइव दिखाया जा रहा था। ध्वस्त कर दिया पूरी तरह चेचन्या को, और वहां के लोगों को भाई उनको लगा कि हमने बदला लिया है यहाँ पर, और अस्सी हजार लोगों को मार दिया पुतिन। सोचिए कितना खतरनाक है ये पुतिन, अस्सी हजार चेचन्या के लोगों को मार दिया। खुद ब्लास्ट कराया मास्को में, इल्जाम लगाया चेचन्या पे, और घूस के मारा अस्सी हजार लोगों का, पूरा टीवी पे लाइव टेलीकास्ट दिखाया। इससे क्या हुआ कि पूरी दुनिया, पूरे रूस के लोगों ने देखा कि जो उनके घर में तीन सौ को मारा है, पुतिन ने घुस के अस्सी हजार को मारा है। ऐसा नेता होना चाहिए यहाँ पर। पुतिन की रेटिंग एकदम हीरो की हो गई। दो उन्नीस सौ निन्यानवे में जो पुतिन प्रधानमंत्री था वो राष्ट्रपति से भी ज्यादा फेमस होने लगा और बोरिस येल्त्सिन पे भ्रष्टाचार के आरोप लगने लगे। और इसी बीच सन दो हज़ार में पहली बार राष्ट्रपति चुनाव जीत गया पुतिन। पुतिन का सपना पूरा हो गया। रूस जैसे बड़े देश की पूरी सत्ता अब पुतिन के हाथ में थी। पुतिन सन दो हज़ार में चुनाव जीते और दो हज़ार में जब चुनाव जीते तो रूस के संविधान के हिसाब से कोई भी व्यक्ति लगातार दो बार तक प्रधान राष्ट्रपति ही बन सकता है, दो बार से ज्यादा लगातार नहीं बन सकता है।
उससे ज़्यादा नहीं।
तो पहला शर्त यह था रूस के संविधान का।
बिल्कुल इन्होंने रूल चेंज करवाया था खुद के लिए।
रूस के संविधान का दूसरा शर्त यह कहता था कि कोई भी व्यक्ति प्रधानमंत्री राष्ट्रपति का जो कार्यकाल रहेगा वो चार साल का रहेगा। जैसे भारत में पांच साल का है, लेकिन रूस में चार साल का है, अमेरिका में भी चार साल का ही होता है, वहां का भी राष्ट्रपति का चार साल होता है। तो पुतिन राष्ट्रपति बने दो हजार सन दो हज़ार से दो हज़ार चार के लिए।
चार मिनट।
इस दौरान इनको पता था कि हमारा जो पहला टेन्योर है वो चार साल का है, इसमें अच्छा काम करना है। तो इन्होंने क्या किया, दो सन दो हज़ार से दो हज़ार चार के बीच में अपने मन मुताबिक अधिकारियों की नियुक्ति किया। अब चूंकि ये खुफिया एजेंट थे इसलिए इनको हर जानकारी थी और पूरी तरह से अपने मन मुताबिक पूरे मंत्रिमंडल को बैठाया और क्रेमलिन पर अपना दबदबा मजबूत किया। जैसे भारत में संसद होता है, अमेरिका में व्हाइट हाउस होता है, उसी तरह रूस में क्रेमलिन होता है, यहीं पे राष्ट्रपति रहते हैं। और पूरा दबदबा बनाया अधिकारियों के बीच में और जबरदस्त काम किया अपने पहले टेन्योर में। रूस की जो जीडीपी थी वो तिरानवे परसेंट की रफ्तार से बढ़ी थी। लोगों को लगता था कि भगवान मिल गया पुतिन को, लेकिन पुतिन बहुत महत्वाकांक्षी था।
वो बिल्कुल
उन्होंने अपना पहला कार्यकाल पूरा किया सन दो हज़ार से राष्ट्रपति के रूप में सन दो हज़ार से दो हज़ार चार के बीच में।
यार इतना बढ़ा दिया जीडीपी, भगवान ही है।
एक टेन्योर हो गया, चार साल का ही होता है। दूसरा टेन्योर उन्होंने पूरा किया दो हज़ार से 2008 के बीच में। अब यहाँ तो हो गया रूस के शर्त के हिसाब से आप दो बार से ज्यादा नहीं रह सकते हैं राष्ट्रपति। इसके बाद ये क्या किया कि प्रधानमंत्री का चुनाव लड़ लिया। देखिए दो बार तो राष्ट्रपति रहे और उसके बाद 2008 से 2012 तक ये प्रधानमंत्री बन गए, प्राइम मिनिस्टर। और क्या प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद अपने एक चमचा को राष्ट्रपति का चुनाव जितवा दिए, जिसका नाम था दिमित्री मेदवेदेव।
हम्म
दिमित्री मेदवेदेव ये कहने के लिए 2008 से 2012 के बीच में राष्ट्रपति थे, ये कहने के लिए राष्ट्रपति थे, और उसी दौरान ये क्या थे, प्रधानमंत्री।
हम्म हम्म।
ये इतना शातिर इंसान है कि संविधान में संशोधन कर दिया और कहा कि इस दौरान राष्ट्रपति की शक्तियां प्रधानमंत्री के पास आ जाएंगी, तो ये काम के राष्ट्रपति रह गए। और ये पूरी की पूरी शक्ति का प्रयोग 2008 से 2012 के बीच में व्लादिमीर पुतिन ने किया।
ये नाम के राष्ट्रपति रह गए और काम के व्लादिमीर पुतिन बन गए।
अब यहीं से रूस के संविधान का वह प्रावधान भी प्रभाव से हट जाता है, क्योंकि रूस का संविधान बस यही कहता है कि कोई भी व्यक्ति दो लगातार टर्म्स को नहीं रह सकता है। तो दो लगातार हो गया, उसके बाद एक बार के लिए इसको बना दिया, और जब तक ये राष्ट्रपति था इसका सारा पावर खुद यूज किया, तब तो अब इसके बाद ये उठ सकते थे पुतिन। अब क्या हुआ, पुतिन फिर 2012 में राष्ट्रपति के लिए खड़े हुए, क्योंकि सारी पावर राष्ट्रपति के पास रहती थी। तो 2012 से 2016 के बीच में पुतिन राष्ट्रपति रहे। और जब ये राष्ट्रपति थे ना, तो फिर संशोधन किए कि जो पावर प्रधानमंत्री राष्ट्रपति से प्रधानमंत्री को दिया गया था वो वापस पावर प्रधानमंत्री से राष्ट्रपति को दिया जाता है। खिलवाड़ करके रखा ही इंसान देश के साथ। तो 2012 से 2016 तक के बीच में ये राष्ट्रपति रह गया। 2016 में फिर चुनाव हुआ, क्योंकि चार साल पे होता है। 2016 से 2020 तक ये फिर से राष्ट्रपति बने और 2020 में ये संशोधन कर दिए कि ये बंदा 2036 तक राष्ट्रपति रहेगा।
हैं?
अब 2036 तक कुछ सोचना नहीं है, पुतिन
हाँ
क्यों?
भैया रहेंगे राष्ट्रपति वहां पे, कोई कितनों कर ले।
रूल बना दिया,
ये है रूस का पावर पुतिन में। पुतिन बहुत ही
ऐसे कैसे?
कोई है ही नहीं टक्कर में,
जबरदस्त रहा पावर के मामले में। पुतिन अपने पहले कार्यकाल अर्थात सन 2000 से 2004 के बीच में इस कार्य इस
जो कहेगा वही होएगा।
यार ये क्या बात है?
समय पूरा ध्यान अपने देश पर दिए थे। लेकिन जैसे दूसरा कार्यकाल हुआ, खतरनाक काम करना पुतिन ने चालू किया। इसने क्या किया, 2008 में जॉर्जिया पर हमला कर दिया, क्योंकि जॉर्जिया उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ से ही टूटा था, उसके दो क्षेत्रों पर कब्जा कर दिया। 2011 में इसने लीबिया पर आक्रमण कर दिया और लीबिया के मुअम्मर गद्दाफी की सरकार को हालांकि नहीं बता पाए वहां पे। उसके बाद 2014 आया, 2014 में यूक्रेन के शहर क्रीमिया पे कब्जा कर लिए। 2015 में सीरिया में गिर रहे सरकार बशर अल असद की सरकार को बचा लिया। 2022 आया, फिर पूरी तरह यूक्रेन पर हमला कर दिया। पुतिन खाली नहीं बैठते, क्योंकि उनको पता है कि जब तक अंतर्राष्ट्रीय विवाद होते रहेगा देश की जनता कभी अपने सरकार से सवाल नहीं पूछेगी। यही फॉर्मूला अपनाया था चीन ने भी। चीन के माओ सरकार के जब सरकार गिरने वाली थी तो उसने उन्नीस सौ बासठ में भारत पर हमला कर दिया बिना मतलब, क्योंकि जब देश की सेना हमला करती है तो लोग सरकार से सवाल नहीं पूछते हैं, कहते हैं जो भी सरकार है बस हमें जिताओ। ये बात बखूबी जानते हैं व्लादिमीर पुतिन, इसलिए वो हमेशा लड़ाई लड़ते रहते हैं अपने अगल बगल वाले देशों से, हालांकि बहुत बड़े राष्ट्रवादी भी हैं।
पुतिन की कई सारी पावर है, लेकिन उनमें तीन सबसे ज़्यादा पावर इनके इनके पास पूरी तरह से एक साइबर आर्मी है। हैकिंग पे बहुत ज़बरदस्त करते हैं यहाँ पर। इतना बड़ा हैकिंग आदमी है, आर्मी है इनके पास कि कहा जाता है कि जो डोनाल्ड ट्रंप को जिताने में भी इसी भाई का योगदान था यहाँ पर। इतनी बड़ी इसकी हैकिंग आर्मी है, साइबर पूरी तरह आर्मी रखा हुआ है। इनके विरोधियों कब गायब हो जाते हैं, कब मरा जाते हैं, किसी को पता नहीं। इनके विरोधी के ऊपर कभी छापा पड़ जाएगा, कभी पुलिस उठा ले जाएगी, कभी इनकाउंटर हो जाएगा, कभी मरा जाएंगे, कोई इनका विरोध नहीं कर सकता है। और पूरी मीडिया पुतिन की गुलाम है। किसी भी टीवी चैनल को देखिएगा, बस हमारे राष्ट्रपति ऐसे, ये खाएं, वो सोएं, ये किए, वो किए, दिन रात उसी के चलते रहता है। ये तीन चीजों के बदौलत 2000 सन 2000 से लेके आज 2022 तक, यानी 22 सालों से पुतिन वहां के राष्ट्रपति हैं। और साथ ही साथ अब वो 2036 तक रहेंगे यहाँ पर, 2036 तक वो वहाँ पे राष्ट्रपति रहेंगे। पुतिन की लाइफ स्टाइल भी गजब है। कभी ये घुड़सवारी करने लगते हैं तो कभी मछली पकड़ने लगते हैं, कभी भालू पे चढ़ के घूमते हैं तो कभी तैराकी हो जाती है इनके अंदर।
कभी भालू पे माइनस टेम्परेचर में तैराकी।
ये सबमरीन में भी अंदर चले जाते हैं, क्योंकि ये केजीबी के सदस्य थे तो इन्हें हर चीज़ पता होती है। इनके पूरी लग्जेरियस फ्लीट है जहाज़ों की, जाते हैं तो फुल सिक्योरिटी के साथ जाते हैं। और ये केजीबी के सदस्य थे, खुफिया जानकार थे, तो फाइटर प्लेन भी चला लेते हैं। हर तरह के जहाज ये बंदा उड़ा लेता है, हर तरह का जहाज व्लादिमीर पुतिन वहाँ पे।
हाँ खुद चेक करके देखते हैं।
इनके पास बहुत ही महंगी याट है। कहा जाता है कि इलॉन मस्क से भी अमीर है। हालांकि जितने राष्ट्रपति वो लोग होते हैं इनके पास अमीरी से ज़्यादा पावर होता है। यहाँ पर पूरे देश के संसाधनों का इस्तेमाल करते हैं।
सबसे मेन वही है,
यहाँ पर ये ब्लैक बेल्टर है कराटा से, स्नाइपर है, इनकी गोली की निशान बहुत बेहतरीन है। कई बहुत सारे सातिर भी हैं दिमाग के यहाँ पर। इनका ये जो वा, क्रेमलिन वाक है काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ था पुतिन का।
फेमस है बिल्कुल।
देखिए इन सब के साथ पुतिन का एक ऐसा सच भी है जो दुनिया को से छुपाया जाता है, या फिर यूं कह दीजिए कि यह सच एक ना एक दिन पुतिन को झेलना ही पड़ेगा।
एक हाथ पॉकेट में रहता है ना, केजीबी वाले सब ऐसे चलते हैं,
पुतिन को कहा जाता है कि एब्डोमिनल कैंसर है पेट का, खैर उसका ये इलाज करा लेंगे, लेकिन इन्हें पार्किंसंस बीमारी है। पार्किंसंस बीमारी एक तरह का लकवा होता है। पार्किंसंस बीमारी लकवा होता है, शरीर धीरे धीरे दिमाग काम करना छोड़ देता है, उस अंग पे धीरे धीरे दबाव होने लगता है, वो अंग काम नहीं करता है। आप पुतिन को देखिएगा तो हल्का झुक के बैठेंगे, कभी बैठेंगे तो इस टाइप के झुक के, ये पार्किंसंस बीमारी है। और इनका शरीर अब उतना काम नहीं करता, इसलिए जब बैठेंगे तो टेबल कुर्सी को बहुत जोर से पकड़ के बैठते हैं। कभी भी देखिएगा पुतिन को जब भी इंटरव्यू देते तो हल्का सा ऐसे झुके हुए रहेंगे, पार्किंसंस बीमारी की वजह से। देखिएगा टेबल पर पकड़ के, देखो भाई चाचा यहाँ पे टेबल को बढ़िया से पकड़ के बैठे हुए, समझ में आ रहा है कि नहीं, पार्किंसंस बीमारी। दूसरा पुतिन देखिएगा, पुतिन जो है बोटॉक्स का यूज बहुत करते हैं। बोटॉक्स का, बोटॉक्स क्या होता है देखिए, ये चेहरे पर उम्र के साथ साथ यहाँ सिकुड़न आने लगती है, यहाँ चेहरे पर सिकन होने लगती है, सिकुड़न आने लगती है, जिस वजह से इंसान थोड़ा बूढ़ा दिखने लगता है। तो पुतिन अपने आप को प्रभावशाली दिखाने के लिए, सेना पर दबदबा बनाने के लिए तथा पर्सनालिटी मेंटेन करने के लिए इस सिकुड़न, इस झुर्रियों को दूर करना चाहते हैं। तो झुर्रियों को दूर करने के लिए इंजेक्शन से इसके अंदर बोटॉक्स भर दिया जाता है और ये बोटॉक्स उन झुर्रियों को खत्म कर देता है। इसलिए देखिएगा पुतिन के चेहरे पे बहुत ज़्यादा चेंजिंग नहीं आएगी।
सिलिकॉन टाइप कुछ।
अगर आप यंग एज का देखिएगा या फिर अभी का देखिएगा, ये आप सोच सकते हैं सत्तर साल की उम्र का फोटो है, ये सत्तर साल की उम्र का। और यंग एज का भी देखेंगे तो उतना खास चेंजिंग नहीं आएगा, चेहरे पर उतनी सिकन देखने को नहीं मिलती है बोटॉक्स की वजह से। लेकिन यूक्रेन की लड़ाई में प्रतिबंध लगा दिया गया बोटॉक्स के ऊपर। अभी भाई को बोटॉक्स नहीं मिल रहा है तो बूढ़ा दिख रहा है यहाँ पर, लेकिन इतना भी ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। बोटॉक्स का इंतजाम एक राष्ट्रपति के लिए बहुत बड़ी बात नहीं होती है, नॉर्मल बात होती है। I hope आपको टॉपिक समझ में आया होगा और आप सभी लोग का तहे दिल से धन्यवाद, thank you आप।
बिल्कुल, तहे दिल से धन्यवाद आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए। अब मैं इसमें कुछ चीज़ ऐड करना चाहूँगा, जैसे ये बोटॉक्स वाली बात है तो ये बहुत ज़्यादा मतलब खुफिया बातें कहाँ से आ रही हैं कहाँ से नहीं, मेरे को तो पता नहीं, ये तो है यार नेहा। बाकी एक बात जरूर मेंशन करना चाहूँगा दोस्तों, khan Sir ने ऐसी ऐसी नॉलेज दिया ना, ऐसी बातें बताई हैं जो शायद कई लोगों को ना पता हो। ये मेरे को पता था अभी अब कई सालों तक इलेक्शन नहीं होगा, पुतिन फुल एंड फाइनल हो गया वहाँ पे, इन्होंने चेंज किए हैं। लेकिन एक बात मैं जरूर मेंशन करना चाहूँगा, अगर कोई हमारे देश की जीडीपी 93% बढ़ा दे तो क्या हम नहीं चाहेंगे कि वो पूरी ज़िंदगी वही हमारा प्रधानमंत्री रहे? हमारा देश अभी इतनी गरीबी में जी रहा है, जीडीपी गिरती जा रही है, गिरती जा रही है, गिरती जा रही है, मतलब हम लोग अर्थव्यवस्था खत्म हो चुकी है।
यार तीन
जब भी कोई हथियार खरीदता है देश हमारा बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके, तो पूरे देश की अर्थव्यवस्था पर फर्क पड़ जाता है। पु-, अगर आज पुतिन रशिया का प्र-, ये प्रेसिडेंट ना होता तो आज रशिया के कई टुकड़े हो जाते और अब तक अमेरिका रशिया को बर्बाद कर चुका होता। I am damn sure about this. मैं सबसे पहले तो ये चीज़ मेंशन करना चाहूँगा, ठीक है।
वो बात तो ठीक है हाँ।
दूसरी बात, ये जो बोल रहे हैं कि भाई, मतलब बोला गया इस वीडियो में कि भाई khan Sir ने बताया हमें कि इन्होंने क-, हमला किया, बिल्कुल सच्चाई है, ये सच्चाई में हमला किया, बहुत कट्टर है ये।
फिर गलत है ना ये।
जो इनके देश का हिस्सा था उन्हें वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं।
तो तीन सौ आदमी मार देंगे।
यूक्रेन पे इन्होंने हमला नहीं किया था अब तक, ठीक है। यूक्रेन को इन्होंने वार्निंग दी थी कि तुम अलग हो, अलग रहो, कोई बात नहीं, लेकिन अमेरिका के साथ मत मिलो।
मत बोलो।
जब उसके बाद भी यूक्रेन इनसे ऊपर होकर मिलने की कोशिश कर रहा है। अब एक बात हो, अगर इंडिया के पास इतनी पावर होती कि जैसे ही चाइना पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर रहा है, वो हमारे बिल्कुल सर पे आके बैठ गया है, पहले एक साइड तो बैठा था, दूसरी साइड और बैठ गया, तो हमारे घेरने की कोशिश कर रहा है वो चारों तरफ से। अगर इंडिया के पास इतनी पावर होती कि वो चाइना को हरा देता तो इंडिया हमला ना करता, करता।
करता बिल्कुल।
तो ये क्यों इंतजार करेंगे जब इनके मतलब घर के अंदर चोर घुस रहे हैं, तो ये क्यों बैठेंगे यार। मेरे हिसाब से तो पुतिन इनसे बड़ा देशभक्त नहीं है कोई, इनके देश की भलाई ये बहुत ज़्यादा सोचते हैं। इन्होंने जिन जिन देशों में हमला किया है हर एक के पीछे एक स्टोरी है। वो स्टोरी मतलब सबसे मेन बात तो यह है कि वो इनके कुछ ना कुछ इनके देश के खिलाफ चल रहा था, इसलिए वो हमले हुए हैं। इन्होंने सीरिया के ऊपर हमला किया था दोस्तों कई साल पहले, जब I S I S थी वहाँ, पता नहीं क्या था उस टाइम में, मैं सीरिया में था, वो काले कपड़े वाले होते हैं, एस I S ही होते हैं शायद। तो उस टाइम क्या था, सीरिया ने इनका एक जहाज़ उड़ा दिया था, ये पैसेंजर प्लेन। तो उस टाइम यूक्रेन के साथ लड़ाई चल रही थी रशिया की, और वो सडनली उसी रात लड़ाई वहाँ रोक के बॉर्डर बना दिया, और उसी रात वहाँ रोक के इन्होंने सीरिया पे हमला कर दिया। तो एक बात सोच के देखो, पावर कितनी अल्टीमेट है कि ये आज यहाँ पर फाइट कर रहे हैं, कल वहाँ फाइट कर रहे हैं।
ठीक है, तो वो इनको ज़रूरत थी उस फाइट की, इसलिए उन्होंने वहाँ फाइट की।
एक्टिव है बहुत ज़्यादा।
ये नहीं था कि इनको फाइट करनी करनी है, वहाँ कुछ गलत हुआ इसलिए उन्होंने वहाँ फाइट की।
बिल्कुल।
उस टाइम पे मेरे साथ यूक्रेनी भी काम कर रहे थे, रशियन भी काम कर रहे थे, और यूक्रेनियों की बात थी ये कि वो खुश हो रहे थे कि भी ठीक है हमारा गांव रशिया में आ गया है, ठीक, ये उस टाइम की बात थी।
रशिया में आ गया।
अब मेरे को अब तो कुछ ज़्यादा ही हो गया है, मर गए हैं बहुत ज़्यादा लोग, लेकिन उस टाइम की बात थी जब उस गांव वाले लोग खुश हो रहे थे कि हम रशिया के हिस्सा बन गए हैं, इतने पावरफुल कंट्री का।
रशिया में
ये यूक्रेनी सोच रहे थे। ये सच्चाई है दोस्तों, मैं खुद मैं मर्चेंट नेवी में था, बता भी चुका हूँ आप लोगों को। तो मेरे शिप पे जो लोग थे, रशियंस थे, यूक्रेनी थे, ये उनकी बात है। हाँ, बनती नहीं थी आपस में, लेकिन जिनका कंट्री का ट्रांसफ़र हुआ है ना, वो खुश हो रहे थे कि अच्छी बात है। तो अब आपको बता हो गया सब कुछ, तो बहुत ज्ञान बहुत दिया khan Sir ने, बहुत ज़्यादा ज्ञान दिया।
khan Sir ने।
और एक इनकी वो बात है ना, हाथ ऐसे रखने वाली स्टाइल फेमस हुआ था इनका। ये दोस्तों एक मतलब मैंने वीडियो देखी है, असली में तो मेरे को भी नहीं पता, इतने गुप्त सूत्र नहीं है मेरे पास कि वहाँ से खबर ला सकूँ मैं, लेकिन ये जैसे हाथ रहे रख के चलते हैं ना साइड में, वो इसलिए बोल, बोलते हैं कि जो केजीबी वाले जितने भी एजेंट थे, एक्स एजेंट थे, वो हाथ ऐसे ही रख के चलते हैं, एक हाथ फ्री रखते हैं कि हाथ यूज करते हैं। उसकी वजह अगर कुछ होता है, उन्हें आदत होती है पूरी फुल ऑफ ट्रेनिंग, उनको यही आदत डाली जाती है कि अगर कुछ भी होता है तो इस हाथ से वो इमीडिएटली वेपन निकाल के एम कर सकते हैं, शूट कर सकते हैं।
हाँ।
जो हाथ चल रहा है ना उसको रोकना और गन पे लेके जाना थोड़ा अलग चीज़ है। कि जो फ्री है ना वो हाथ तैयार ही है, उस हाथ को इतनी हार्ड ट्रेनिंग दी गई है कि वो हाथ फ्री रहेगा और जैसे ही इंस्टिंक्ट देखेंगे ना कुछ हो रहा है, साथ के गन निकाल के कर देंगे, ठीक है।
जल्दी हाँ। हाँ। हो सकता है ये हाँ लॉजिकल बात है।
हाँ, ऐसा कुछ सुना है। और ये जो सिलिकॉन सिलिकॉन भरने वाली बात है, ये तो मेरे को क्या पता, अब बहुत सारे देशों के प्रधानमंत्री ओल्ड एज हैं, नाम क्या लूँ मैं उन प्रधानमंत्रियों का, लेकिन क्या पता ये उन सबको कर लेना चाहिए जवान दिखने के लिए। हमारे प्रधानमंत्री वैसे काफ़ी जवान दिखते हैं, वो शायद पुतिन से भी बड़ी उम्र के हैं।
हम्म। हम्म।
नहीं सीरियसली, ये तो बता रहा हूँ सीरियसली मैं। और एक वो थे पाकिस्तान वाले प्रधानमंत्री थे, वो भी करते हो क्या पता, ईरान के हैं, उन्हें करना चाहिए, वो भी बहुत दाढ़ी दुड़ी बड़ी बड़ी उम्र के अभी, वो भाई बहुत सारे प्रधानमंत्री हैं बड़ी बड़ी एज के।
यार हमारे इंडिया में तो ऐसा
ट्रंप को भी करना चाहिए था, ट्रंप क्यों नहीं करता, इतना अमीर था ट्रंप।
हमारे इंडिया का तो ऐसा है जी खान पान बहुत अच्छा है वो वैसी एजिंग नहीं आने देती ठीक है ना।
हाँ ये बात भी है, ये बात भी है।
अब देखो फॉरेन।
और मोदी जी तो योगा भी करते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं।
हाँ। हाँ तो वो मतलब हेल्थ हेल्थ फ्रीक है वो।
हाँ ये पुतिन भी हेल्थ फ्रीक है वैसे तो, पता है आपको माइनस टेम्परेचर में भी स्विमिंग करते हैं पुतिन।
तो इस है।
हाँ सच में दोस्तों, पुतिन माइनस टेम्परेचर में स्विम करते हैं।
ये तो सही है।
बारिश आ रही हो, तूफान आ रही हो, किसी भी देश का प्राइम मिनिस्टर हो, कोई भी हो, उनके पास छाता लेके बंदे खड़े होंगे या कुछ ना कुछ, या शेड के नीचे खड़े होंगे। ये बंदा कहीं भी हो रहा हो, तूफान बारिश बिजली कुछ कड़क रही हो, ये वहीं खड़े होकर परेड लेता रहता है। मतलब ये रियलिटी है, बहुत टफ इंसान है।
यार ये आर्मी वालों में होता ही है ना थोड़ा मतलब दिमाग से थोड़ा मतलब ये होते ही है कि इनको पंक्चुअलिटी बहुत ज्यादा वो होती है।
हाँ हाँ, और ये नहीं मैं कहता कि भाई ये हमारे देश के लिए कुछ करेंगे या ऐसा कुछ, कोई भी हो सबसे पहले अपने देश के बारे में सोचेगा। ये मेरे को पता है कि अपने देश के बारे में सबसे ज़्यादा सोचते हैं।
हाँ ये तो है। अब मैं बोल लूँ थोड़ा सा,
I am sure, या बिल्कुल ऑफ कोर्स, गो अहेड ना, गो अहेड गो अहेड।
अगर आपकी इजाजत हो तो। दोस्तों पता है क्या, देखो मेरे को सारी बात इनकी ठीक लगी, अगले में टैलेंट बहुत ज़्यादा है, हर चीज़ का इनमें टैलेंट है, लेकिन मुझे ये चीज़ बहुत बुरी लगी कि इन्होंने पहले अपने 300 बंदे मारे, बेशक 80,000 बंदे मारे हों, लेकिन उससे पहले 300 लोग नि-,
नहीं वो अस्सी हज़ार भी ना वो कह रहे हैं इनोसेंट थे, ऐसे तो है ना khan sir. मेरे को क्या होता है देखो अभी वही बात है।
अब सुनो तो, अरे जब मैं बोलूँगी अब, ठीक है, तो वो 300 तो पहले इनोसेंट थे ना, तो हमारे जो पुलवामा अटैक हुआ था उसमें कितने फौजी थे, ठीक है, लेकिन 300 तो नहीं थे, फिर भी कितना वो हो गया था, दंगा छिड़ गया था, तो वो 300 भी तो यार जान ही थी।
अच्छा चलो, बहुत थे, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और उसके बाद आप, आप मेरे को बोल रहे हो कि वो 80,000 भी मतलब इनोसेंट है, तो ये बहुत गलत था, एक आप अपनी पद ऊपर करने के लिए।
बिल्कुल हम्म, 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 बिल्कुल
दूसरी बात यार, मतलब ऐसे थोड़ी ना होता है कि अपनी मर्जी से ही रूल चेंज कर दो, जब भी कोई राष्ट्रपति बनेगा वो अपने रूल चेंज कर जाएगा।
बिल्कुल हम्म, हम्म। नहीं नहीं पता है क्या, ये बात देखो मेरे को ये समझ में आ रही है, ये बात अब तक कैसे लोगों को पता नहीं चलेगी वो तीन सौ जो मरे थे वो पुतिन ने मरवाए थे,
पता लग गया अब तो सबको पता है, अब जब हमें पता तो उनको भी पता है।
तो कुछ हुआ क्यों नहीं फिर?
क्या होगा, कुछ कर सकते राष्ट्रपति के आगे? अगला इतना कट्टर आदमी है। अब मैं इनके खिलाफ बोलूंगी, सपोज मैं रशिया की हूँ और मैं, अ, बोल रही हूँ, आगे मैं कोई उड़ा के चल जाएंगे तो आपकी हिम्मत पड़ जाएगी बोलने की?
जब हम्म, नहीं क्योंकि ये बातें ना कि मैंने सुनी नहीं ना न्यूज़ वगैरह में भी ऐसी ओपनली, अगर मतलब
नहीं बोलेंगे भाई, उनका जो विरोध करता है ना उनको मरवा देते हैं, हैं?
नहीं अपने देश वाली न्यूज़ वाले बोल रहे हैं वो तो यार कोई भी कोई कंट्री हो दोस्तों, कोई प्रधानमंत्री हो, कोई भी प्रधानमंत्री, उनके खिलाफ कोई भी बोलता है तो वो उसके साथ कुछ ना कुछ हो जाता है, वो मर जाता है, उसके साथ कुछ बुरा हो जाता है, वो बोलना बंद कर देता है।
मरवा देते हैं। हाँ
उसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं सब समझ सकते हैं, चाहे वो कोई सी कंट्री हो, कोई सा प्रधानमंत्री हो, कोई सा राष्ट्रपति हो, किसी के खिलाफ कोई भी बोलता है ना, कमजोर से कमजोर कंट्री के खिलाफ भी।
सब समझते हैं तो हाँ, क्योंकि उन पे पावर होती है, ठीक है, लेकिन अपनी पावर का इतना भी मिसयूज मत करो कि आप कभी प्रेसिडेंट बन रहे हो, कभी प्राइम मिनिस्टर बन रहे हो।
हाँ
जब प्रेसिडेंट बन रहे हो तो प्राइम मिनिस्टर के पास पावर नहीं है, मतलब ये चीज़ गलत है
मैं एक बात बता रहा हूँ, देखो मैं एक बात बता रहा हूँ, जब से ये बने हैं ना, मेरे को ये इस बात का हंड्रेड परसेंट पता है, जो रशियंस है ना वो इनको बहुत मानते हैं, चाहे कोई कुछ बोल रहा हो, लेकिन जो रशियंस है वो उनको बहुत मानते हैं, बहुत सपोर्ट करते हैं।
भाई। डर के आगे
इनके खिलाफ ना बहुत छोटे से कुछ लोग बोलते हैं, जो अभी न्यूज़ में भी आ रही थी, मतलब टू बी फेयर मैं एक बात मेंशन करना चाहूँगा, थोड़े दिन पहले न्यूज़ में आ रही थी जब यूक्रेन के खिलाफ हमला चल रहा था, लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, वो उठा उठा के बिलबोर्ड से कि भाई पुतिन के खिलाफ, और उनको पुतिन कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा था, ना मार रहा था ना कुछ कर रहा था, उनको प्रोटेस्ट करने दे रहा था, क्योंकि इसके खिलाफ थोड़े ही लोग हैं।
भाई डर के आगे भूत नाचते हैं,
अगर डर के आगे भूत नाचते तो वो थोड़े लोग भी नाचते नहीं। हाँ ये उन्हें अलाउ कर रहा है कि बोल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता इसको, क्योंकि मेजोरिटी इसके साथ है, तो उन्हें क्यों नहीं चुप करवा रहा है?
हाथी के दांत दिखाने के और खाने के कुछ और। अगले का प्लानिंग है, कोई पागल थोड़ी है वो, क्या पता क्या सोच रहा हो। अब इतना थोड़ी ना वो दिखा सकते हैं कि सारे के सारे मेरे भक्त है, कुछ तो दिखाएगा कि ये लोग भी मेरे अगेंस्ट हैं,
जब वो लोग जब वो लोग बोले ना तो उस चीज़ को न्यूज़ में खूब दिखाया गया कि देखो पुतिन के खिलाफत हो रही है, पुतिन की खिलाफत हो रही है।
वो तो दिखाएंगे।
अगर ये उनको भी रोक लेता ना तो और ये होता कि हाँ देखो सारे देश पुतिन के साथ है, सारा देश पुतिन के साथ है, जन फौज में और जोश भरता, पूरी दुनिया देखती वाह Putin is a great man. लेकिन जब बात सुनो, जब वो न्यूज़ में दिखा रहे थे ना, उसके बाद हम जैसे जो लोग घर बैठे हैं, India में बैठे हैं या कहीं भी किसी भी कंट्री में बैठे हैं, उन लोगों को क्या हुआ, देखो पुतिन के देश के लोग भी उनके साथ नहीं है।
वो ठीक है। मेरी बात सुनो, India में पार्टीवाद है अधिक हर, लेकिन रशिया में नहीं है, क्योंकि मतलब राष्ट्रपति को लेके तो नहीं है ना, पुतिन को लेके तो नहीं है।
<clears throat> हर कंट्री में होता है। अरे राष्ट्रपति को लेके तो नहीं है देवी, जो वो बोल रहे हैं खिलाफ, वो उसको गिराने के लिए बोल रहे हैं, उसकी पॉपुलैरिटी कम करने के लिए, बट कोई सक्सीड नहीं हो पा रहा।
हाँ। ज्यादा किसकी चलती है?
उसकी पॉपुलैरिटी बहुत है, मेजोरिटी की, मेजोरिटी उसके साथ है।
मेजोरिटी। हाँ वही तो, मेजोरिटी चलता है ना, है तो उसको क्या फर्क पड़ता है अगर चुनिंदा लोग उसके खिलाफ भी हैं तो।
हाँ, India में मेजोरिटी के वजह से ही होता है सब कुछ, ठीक है, हर जगह होता है।
हाँ, हर जगह होता है शायद।
अब बीजेपी के पास मेजोरिटी है, तो अगर बीजेपी कुछ भी करती है, जो ओपोजिशन है, कांग्रेस झंडे उठा रही है, ये कर दिया, ये कर दिया, अडानी ने ऐसा कर दिया, मोदी कुछ नहीं बोल रहे अडानी के खिलाफ, ये सब बोल रहे हैं, उसको कोई भाव नहीं दे रहा, एवरीवन इग्नोरिंग हिम, ठीक है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब थोड़ा ना मोदी गलत है।
नहीं, मोदी गलत नहीं है, लेकिन यार आप रशिया तक ही रहो। लेकिन ये मैं कोई एक नहीं नहीं दोस्तों देखो, आप सीधे से कमेंट करना प्लीज, जरूर कमेंट करना।
नहीं, रशिया तो क्यों, वही बात आओ दोस्तों, अब
एक बात बताओ, ये हमारी ऑफ कैमरा भी बात चलेगी।
ये तो लड़ाई होगी, अब तो लड़ाई होगी। हाँ,
अब एक बात बताओ आप मेरे को कि पूरा रशिया एक तरफ, ठीक है, उनको पता है कि जो पुतिन कह रहा है वो होगा ही होगा और हम पुतिन के साथ है, क्योंकि ये साफ साफ क्लियर कट बात है कि जो उनका विरोध होते हैं उनको वो खा जाते हैं, चाहे जैसे मर्जी खाओ, ठीक है, खा जाते हैं।
ऐसे कैसे खा जाते हैं।
तो वो थोड़े तो चुनिंदा लोग दिखाएंगे ना कि मेरे अगेंस्ट है, लेकिन मैं इनको कुछ नहीं कर रहा, भाई मैं किसी को कुछ नहीं करता, मेरे अगेंस्ट है तो है, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। उनको अपनी इमेज भी तो क्लियर रखनी है ना।
अच्छा, हम्म, मैं सहमत नहीं हूँ दोस्तों।
हाँ बस अभी यही बात खत्म है, क्योंकि मेरी बात ज्यादा, मैं भी आपकी बात से सहमत नहीं हूँ
तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं क्या आप सहमत हैं नहीं हैं। हाँ, मैं ये मानता हूँ कि जो यूक्रेन में हो रहा है वो नहीं होना चाहिए था, लेकिन ये जो देश है ना दोनों, यूक्रेन कुछ साल पहले जब फाइट हुई थी यूक्रेन के साथ, रशिया ने कुछ ही दिनों में यूक्रेन के आगे कई किलोमीटर आगे बढ़ गए थे।
यार। मैं को हाँ
लेकिन बात सुनो, लिसन टू मी, लेकिन अब इतना ज़्यादा टाइम लग रहा है, उसकी वजह ये है क्योंकि पुतिन भी नहीं चाहते कि वहाँ सबको मार के उनका लैंड कब्जा करे। ये लैंड नहीं चाहते हैं, ये चाहते हैं कि उनके साथ ये समझौता हो जाए और वो साइन ना करें।
समझौता।
लेकिन वो अड़ा हुआ है कपिल शर्मा, यूक्रेन का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री क्या है वो, कपिल कॉमेडियन था वो, उसको बना दिया वहाँ प्रधानमंत्री।
अच्छा।
तो वो अड़ा हुआ है कि नहीं मैं तो अमेरिका के साथ ही जाऊंगा, नाटो के साथ ही जाऊंगा। इस बात पर लड़ाई चले जा रही है। पुतिन को अगर ये होता ना भी सबको मार के गिरा दूं और कब्जा कर लूं, तो कब से तो भाई बता देते अब तक तो न्यूक्लियर वेपन और पता नहीं केमिकल वेपन और पता नहीं कौन कौन से वेपन चला के गिरते।
और तो फिर
ये तो बिल्कुल हद ही हो रही है। और नाटो ने अपनी जी जान लगा दी पुतिन के खिलाफ लड़ने के लिए। मतलब रशिया में उनके हथियार भी भेज रहे हैं, वो आर्मी भी भेज रहे हैं, सब कुछ भेज रहे हैं, लेकिन वो मुंह की खा रहे हैं। इसके बावजूद भी वो रशिया से हम पंगा ले रहे हैं। एक तरफ तो पूरी दुनिया, एक तरफ अकेला रशिया, इसलिए पंगा ले रहे हैं क्योंकि रशिया अभी जो हथियार यूज कर रहा है वो उनकी लास्ट जनरेशन के हथियार हैं, जो लेटेस्ट हथियार है वो तो रखे हैं उन्होंने स्टॉक में कि जब कोई और आएगा तो उसको देखूंगा।
मेरे को देखो कुल मिला के एक बात समझ आई है कि पुतिन साहब अपनी इमेज ऊंची करने के लिए, अपना पद ऊंचा करने के लिए, अपने पहले तो वो केजीबी कुछ भी ये थे, कुछ भी हो, उनको कोई बंदा तो नहीं जानता, ठीक है, लेकिन इन्होंने इनके दिमाग में था, स्टक कर गया कि मेरे को प्रेसिडेंट बनना है बाय हुक और कुक, मेरे को तो बनना ही बनना है।
<coughs> इमेज ऊंची है उनकी, पद ऊंचा ही है। केजीबी क्या होता है? कुछ भी हो Neha, हर हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे एक कहानी होती है। आपको अंबानी की बताया, अंबानी के जो बाप दादा थे क्या वो पेट्रोल पंप पे काम करते थे उनके फादर, ठीक है।
हाँ तो वो स्ट्रगल करे।
मोदी जी पहले चाय बेचते थे स्टेशन पे, ठीक है।
हाँ यार, बात पुतिन की चल रही है।
बात तो सुनो मेरी, मोदी जी पहले चाय बेचते थे, तो आज अगर उनको यहाँ बैठे हैं वो तो ये बोलते हैं कि वो तो सोच के बैठे थे, उनको बड़ा बनना था।
एक तो बोलना और एक करना।
बा, बात तो सुनो देवी, बात तो सुनो, बात तो सुनो, बात तो सुनो।
उन्होंने तीन सौ आदमी तो नहीं मारे, उन्होंने अस्सी हजार निर्दोष आदमी तो नहीं मारे।
अब ये बातें कहाँ से आ रही हैं? न्यूज़ में जो दिखाया जा रहा है कहाँ से आ रहा है कि भाई यूक्रेन भी अपनी वो दे रहा है कि हमारे ऊपर रशिया ने ऐसे हमला कर दिया, बिना बात के हमला कर दिया। किसी को क्या पता बिना बात के कर दिया या नहीं किया। जो आदमी शांत होता है, चुप होता है, ये जरूरी नहीं है वो गलती है।
वो तो चुप रहते ही नहीं।
कौन चुप ही है वो, वो करके दिखाता है, वो मुंह से बोलने में विश्वास नहीं करते।
पुतिन कहाँ चुप रहते हैं? हाँ, हर जगह दंगे फस हाँ बस हर जगह दंगे फसाद हो रहे, फिर वो चुप कैसे हैं?
ओके
मुंह से बोलो, हाथ से बोलो, बोल तो रहे हैं, चुप तो नहीं बैठे।
दोस्तों, Neha तो इमोशनल हो रही है। आप मेरे को एक बात बता दो, आपके हिसाब से
मैं गलत हूँ कि ये गलत है?
पुतिन सही है या जो अपने देश के लिए लड़ रहा है, अपने देश की सेफ्टी के लिए कि उनके पड़ोस में दुश्मन आके बैठ रहे हैं, ठीक है, अमेरिका नाटो उनके दुश्मन है, इंडिया दुश्मन नहीं है, ठीक है।
बहुत कैसे घुमा दी।
नहीं नहीं, आप मेरे को बताना, क्या पुतिन सही है जो अपने देश की सेफ्टी के लिए, अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए, जो आदमी नब्बे परसेंट से ऊपर जीडीपी लेके जा सकता है ना चार पाँच चार साल में, खुद सोच के देख लो देश को कहाँ लेके जा रहा है। आज तक रशिया के हिस्से नहीं हुए तो उसकी यही वजह है कि पुतिन वहाँ के प्रेसिडेंट है और उन्होंने जो भी किया, झोल का पाटा जो भी किया अपने देश के लिए किया है। अब सेकंड बात, khan Sir ने बताया झोल का पट्टा जो भी किया और किया ही होगा तो मेरे को पता रूल चेंज हुए हैं, तो ऑब्वियस ही बात है। khan Sir की बातें बिल्कुल एक्यूरेट बोल दी है इन्होंने। लेकिन ये लोग, आप आप मेरे को ये बता दो कि आप किसकी साइड हो, रशिया की जो अपने देश के लिए पुतिन जो इतना कुछ कर रहा है, या फिर उस यूक्रेन की जो पड़ोसी है, हिस्सा है रशिया का, जैसे पाकिस्तान हमारा हिस्सा है और अपने आप को बेच रहा है, पाकिस्तान बेच रहा है चाइना को और यूक्रेन बेच रहा है किसको, अमेरिका और नाटो को। तो आप बता दो आप पाकिस्तान की साइड हो या इंडिया जैसे रशिया की साइड हो? प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो, आपसे रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के, प्लीज़ कमेंट करो। मैं जानना चाहता हूँ कि क्या मैं अकेला ही हूँ यार जो ऐसा सोचता हूँ, अगर मैं गलत हूँ तो वो भी बताओ प्लीज़। तो सच में मैं अपनी सोच ही बदल लूँगा यार अगर मैं गलत हूँ तो।
आप गलत नहीं हो, लेकिन पुतिन का तरीका गलत है।
अगर आप देखोगे ना Neha, तो रशिया के साथ वही हो रहा था जो हमारे साथ हुआ है, जो इंडिया के साथ पाकिस्तान ने चाइना के साथ मिलके किया है ना, वही रशिया के साथ यूक्रेन कर रहा था अमेरिका और नाटो के साथ मिलके, ठीक है।
चलो छोड़ो, क्या करना जी।
अभी हम इतने पावरफुल नहीं, अगर हम इतने पावरफुल होते तो हम भी पाकिस्तान के साथ वही कर देते जो रशिया यूक्रेन के साथ कर रहा है। और मेरे को पता है एक एक हिंदुस्तानी यही चाहेगा कि वो हो जाए,
हम्म, हाँ दे दो, हिंट दे दो।
ठीक है ना, एक एक इंडियन यही चाहेगा, रियलिटी बता रहा हूँ कि हो जाए ये चीज़।
हाँ ये तो है।
तो मेरे प्यारे भाइयों, प्लीज़ चैनल को कर लो सब्सक्राइब, ठीक है।
ये वीडियो होगी बहुत लंबी।
और हमें प्लीज़ बताना, ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप लोग क्या चाहते हो, बार बार बोलो रिक्वेस्ट है ये, प्लीज़ बताना आपकी सोच क्या चाहते हो, जोड़ो आपकी सोच क्या, कौन सही है कौन गलत है, प्लीज़।
अगर मैं गलत हूँ तो मैं सच्चाई कर रहा हूँ, I will drop this topic forever. मैं कभी रशिया के टॉपिक पे कुछ नहीं बोलूँगा, ठीक है। अंदर तो मेरे जो है वो है, लेकिन मैं कभी रशिया के टॉपिक पे कुछ नहीं बोलूँगा। मेरे को ये पता है हमारा देश महान है और मैं अपने देश के लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार हूँ।
ओ बस।
तो पुतिन अपने देश के लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार क्यों नहीं होगा? एक बात बताओ, अब मोदी जी हैं, हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, कुछ देश के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है नहीं, कुछ भी करते हैं ना, तो पुतिन क्यों ना करे?
हाँ बिल्कुल करते नहीं है फिर वो। हाँ। तो उन्होंने मोदी ने ऐसे ऐसे काम नहीं करे कि जैसे पुतिन करता है।
एक बात बताओ, अब तक क्या एक बार भी
यार ये वीडियो बहुत लंबी हो गई है दोस्तों, हम इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, tata bye bye.
tata bye Bye.